नमस्कार, सादर प्रणाम, हर हर महादेव। मैं एस्ट्रोलॉजर Ravi R Unadkat आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज मैं आपके समक्ष उपस्थित हूं सितंबर 2023 माह का राशिफल लेकर। धनु राशि वाले जातकों के लिए सितंबर 2023 का जो महीना है वो कैसा रहने वाला है। धनु राशि वाले जो होते हैं वो बृहस्पति यानी कि गुरु ग्रह जुपिटर से संचालित होते हैं। बृहस्पति का जो गोचर है वो भी आपके फिफ्थ हाउस में मेष राशि में रेट्रो वक्री चल रहा है, राहु के साथ युति है, डिग्री कली दूर। यह गोचर व्यवस्था की बात करें तो पिछले चार महीनों से आप बेहद भ्रमित, कंफ्यूजन, क्या करें क्या ना करें, आपका मन शांत, अस्थिर, बेवजह की जिद, बेवजह की भागदौड़, बेवजह का गुस्सा, वह सभी स्थिति आपके जीवन में पिछले चार महीनों से लगातार चल रही है। यह सभी स्थितियों में अब हंड्रेड परसेंट यह महीने से आपको प्रचुर मात्रा में सुधार देखने को मिल सकता है। पेट, पीठ, कमर को लेकर अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें, अपना खान पान ठीक करके चलना है, अन्यथा आपकी बॉडी में आपको फैटीनेस की मात्रा ज़्यादा देखने को मिलेगी। उग्रता नहीं करनी है, जिद नहीं करनी है, अपने स्वभाव पर पूर्णतः पूर्णतः कंट्रोल करके चलना है। टेंथ हाउस में मंगल चल रहा है तो अपना हाइपोथैलेमस को त्वरित प्रभावित करेगा, तो उनसे आपको बचना है, कंट्रोल करके चलना है। कार्यस्थल पर थोड़ा उग्रता वाला आपको वातावरण देखने को मिलेगा। पिता के साथ भी आपको वैचारिक मतभेद होते ही हमें नजर आ सकते हैं, इसलिए आपको पहले से ही कॉम्प्रोमाइज अपने स्वभाव पर पूर्णतः कंट्रोल करके चलना है। जिनको पहले से piles, prostate, kidney stone, sugar, cholesterol को लेकर दिक्कत है, अल्सर को लेकर दिक्कत है, उनको अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है। जिनको यूरिक एसिड को लेकर समस्या से ग्रसित है, उनको भी अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के पहले से ही चलना है। और संतान के स्वभाव में भी कहीं ना कहीं आपको यह महीने थोड़ी उग्रता, चिड़चिड़ापन देखने को मिल सकता है। जॉब में या बिजनेस में आपको नई नई अपॉर्चुनिटी मिलती नजर आएगी। खास करके जॉब के अंदर आप कोई बदलाव करना चाहते हैं, चेंज करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। यह महीना आप लंबी दूर की यात्रा करते नजर आएंगे, खास करके कोई धार्मिक यात्रा पर यह महीने जाना रहेगा। यात्रा के दरमियान बहुत ज्ञानी लोगों से आपका मिलना जुलना यह महीने रह सकता है। पैतृक संपत्ति का कोई मामला आपका फंसा हुआ, रुका हुआ पड़ा है तो यह महीने सुलझता या मार्ग दिखता यह महीना आपको नजर आ सकता है। यह महीने यात्रा के योग बन रहे हैं। हम आपको यात्रा की भी तारीख बता देते हैं। एक तारीख से लेकर पाँच तारीख तक, तेरह तारीख से लेकर सत्रह तारीख तक, सत्ताईस तारीख से लेकर तीस तारीख तक कोई ना कोई यात्रा के योग भी यह महीने बनते हैं नजर आ रहे हैं। एजुकेशन को लेकर बात कर लेते हैं। प्रारंभिक शिक्षा वाले विद्यार्थियों के लिए यह गोचर बेहद गड़िया गड़बड़ साबित होगा। उच्च शिक्षा वाले विद्यार्थियों के लिए यह गोचर जो है वो मध्यम साबित होता यह महीने नजर आ सकता है। कैरियर को लेकर कार्यस्थल पर थोड़ा उग्रता वाला वातावरण रहेगा। बॉस के साथ वैचारिक मतभेद, खटपट वाली स्थिति आपको आ, देखने को मिल सकती है, इसलिए पहले से आप अपने स्वभाव पर पूर्णतः कंट्रोल करके चलते हैं तो यह गोचर आपके लिए बढ़िया साबित होता नजर आएगा। फाइनेंशियल स्थिति को लेकर बात कर लेते हैं। आर्थिक स्थिति आपकी बढ़िया रहेगी, कोई दिक्कत नहीं है। यह महीने धन लाभ के योग बन रहे हैं। हम आपको धन लाभ की तारीख बता देते हैं। उन तारीखों में आपके कोई भी रुके हुए फंसे हुए पैसे भी आपको प्राप्त हो सकती है, या तो उन तारीखों में आपको छोटी बड़ी मात्रा में धन की प्राप्ति हो सकती है। हम तारीख आपको बता देते हैं, आप तारीख नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा।
एक तारीख से लेकर सात तारीख तक, दस तारीख से लेकर बारह तारीख तक, पंद्रह तारीख से लेकर उन्नीस तारीख तक, पच्चीस तारीख से लेकर तीस तारीख तक कोई ना कोई माध्यम से आपको छोटी बड़ी मात्रा में धन की प्राप्ति हो सकती है। वैवाहिक जीवन को लेकर जो स्थिति बढ़िया रहेगी, कोई दिक्कत नहीं है। लाइफ पार्टनर का भी आपको यह महीने सपोर्ट भरपूर मात्रा में मिलेगा। उनके स्वभाव में आपको थोड़ी उग्रता यह महीने देखने को मिलेगी, बाकी ऑल ओवर बढ़िया रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। उनके स्वास्थ्य का भी यह महीने थोड़ा आपको ख्याल रख के चलना है। स्वास्थ्य को लेकर जिनको पहले से पाइल्स, प्रोस्टेट, किडनी स्टोन को लेकर दिक्कत है, उनको अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है। अपने पेट, पीठ, कमर का भी आपको ख्याल रख के चलना है। संतान को लेकर बात कर लेते हैं, संतान को लेकर स्थिति जो है वो मध्यम रहेगी। जो लेडी ने संतान कंसीव करा रखी है उनको भी अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना बेहद आवश्यक है। सितंबर 2023 का जो महीना है वो धनु राशि वाले जातकों के लिए बेहद बढ़िया साबित हो। उसके लिए हम आपको थोड़े उपाय बता देते हैं, आप कृपा करके उपाय जरूर कर लीजिएगा। प्रतिदिन आप भगवान शिव जी के दर्शन कीजिए, भगवान शिव जी के ऊपर एक पीला फूल अर्पित कीजिए। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय मंत्र का यथासंभव जप कीजिए। भगवान शिव के ऊपर जलाभिषेक भी आप करिए, हो सके तो दुग्ध से भी आप अभिषेक कर सकते हैं। ओम नमः शिवाय मंत्र का या तो महामृत्युंजय मंत्र का आपको यथासंभव जप करना है। आपको प्रतिदिन आदित्य हृदय स्तोत्र का एक पाठ करना है और हो सके तो प्रतिदिन हनुमान चालीसा का अगर आप पाठ कर लेते हैं तो यह गोचर आपके लिए बेहद बेहद बढ़िया साबित होगा। अगर आप अपनी जन्म कुंडली का अध्ययन करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर चल रहे नंबर पर आप हमसे संपर्क करके अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं। नमस्कार।